डॉक्टर विनम्र सिंघल के गांधीनगर स्थित नर्सिंग होम में मस्तिष्क की समस्त बीमारियों का इलाज सुलभता के साथ होता है। ब्रेन में पानी भरना या फिर दिमाग की नसों की सूजन आदि समस्याओं का इलाज सफलतापूर्वक किया जाता है। अत्याधुनिक तकनीक द्वारा ऑपरेशन भी किए जाते हैं जो दूरबीन विधि द्वारा होते हैं और मरीज को कम समय में ही डिस्चार्ज कर दिया जाता है। कमर में दर्द होना, पैरों में दर्द होना, ये सभी समस्याएं स्पाइनल कॉर्ड से जुड़ी होती हैं। इन समस्याओं का संपूर्ण इलाज किया जाता है। इसलिए साइटिका या फिर यदि आप दिमाग से संबंधित किसी भी बीमारी से पीड़ित हैं तो आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। सारी सुविधाएं आपके शहर में उपलब्ध हैं। आज हम बात कर रहे हैं आपकी इन सभी समस्याओं को लेकर डॉक्टर विनम्र सिंघल से।
डॉक्टर साहब, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम डॉक्टर विनम्र सिंघल है।
दिमाग से संबंधित किन किन बीमारियों का यहाँ इलाज किया जाता है?
जी, हमारे यहाँ ब्रेन और स्पाइन से रिलेटेड अन्य प्रकार की बीमारियों का इलाज किया जाता है। ब्रेन की अगर मैं बात करूँ तो जैसे मिर्गी के दौरे, सर में दर्द, चक्कर आना, सर की चोट, हेमरेज, ब्रेन ट्यूमर्स, इन सभी प्रकार की बीमारियों का आधुनिक तकनीक द्वारा हमारे यहाँ इलाज किया जाता है, दवाइयों से एवं ऑपरेशन द्वारा। इसके अलावा स्पाइन की अगर हम बात करें तो स्पाइन में slip disc, spine tumour, spine कमर की चोटें जिसको हम स्पाइनल इंजरीज कहते हैं, इन सभी प्रकार की बीमारियों का हमारे यहाँ इलाज उपलब्ध है।
डॉक्टर साहब, जैसे कुछ मरीजों की समस्या रहती है कि उनके सिर में पानी भर जाता है और उससे उन्हें काफ़ी चक्कर भी आते हैं और क्रिटिकल हो जाती है पोजीशन, इसके लिए किस तरीके से अपने यहाँ इलाज किया जाता है?
जी जी जी, देखिए, सर में पानी भरने की जो समस्या है वो उसके कई सारे कारण होते हैं। जैसे कि बच्चों के केस में, नवजात शिशु के केस में जन्मजात पानी का रास्ता ना बनने के कारण पानी का जमा होता है, जिसका इलाज ऑपरेशन द्वारा नली डाल के किया जाता है। इसके अलावा बड़े लोगों में 30-40 साल के बाद की उम्र में अगर ऐसी कोई समस्या होती है तो या फिर तो वो ट्यूमर की वजह से हो सकती है या फिर दिमाग में किसी इन्फेक्शन की वजह से हो सकती है। इसमें इन्फेक्शन घटाने की दवाइयों के साथ साथ कई बार ऑपरेशन की ज़रूरत भी पड़ती है।
डॉक्टर साहब, जैसे ये रीढ़ की हड्डी में जो नसें होती हैं वो नसें दब जाती हैं, किस कारण कमर में दर्द रहता है या पैरों में आदमी चलने से लाचार होता है या तेज दर्द उसके पैरों में भी रहता है, वो इलाज किस प्रकार से किया जाता है?
जी, ये जो आपने परेशानियां बताई इसका सबसे कॉमन कारण होता है सियाटिका या स्लिप डिस्क जिसको हम कहते हैं। सियाटिका या स्लिप डिस्क का सबसे पहला उपचार जो है वो दवाइयाँ और एक्सरसाइज है। हम 4 से 6 हफ्ता या किसी केस में 8 हफ्ते तक दवाइयों से और एक्सरसाइज से ही कोशिश करते हैं। ज़्यादातर केसेस में उससे सफलता भी मिलती है। लेकिन अगर किसी केस में दवाइयों से आराम नहीं आ रहा है या परेशानी काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है तो उसमें ऑपरेशन की आवश्यकता पड़ती है। मैं आपको ये चीज़ भी बता दूं कि आज हम अपने यहाँ एडवांस स्पाइनल सर्जरीज भी कर रहे हैं, जिसको कि हम माइक्रोस्कोपिक न्यूरो सर्जरी कहते हैं, या फिर एंडोस्कोपिक सर्जरीज जिसको दूरबीन विधि द्वारा ऑपरेशन कहा जाता है, वो सब भी हमारे यहाँ उपलब्ध है।
डॉक्टर साहब, कुछ समस्याएं ऐसी रहती हैं लोगों को, जैसे लगातार चक्कर आना, चक्कर कई कॉज से भी आता है, जैसे बीपी से भी आ जाता है, लेकिन बीपी से ना हो, लगातार बना रहे, मूर्छित होने की समस्या, तो ये बीमारी किस तरीके से होती है और इसका क्या इलाज है?
जी देखिए, चक्कर आने का सबसे कॉमन कारण तो स्ट्रेस की वजह से ही होता है, या फिर किसी को ब्लड प्रेशर बढ़े होने की वजह से हो सकता है, नींद पूरी ना होने की वजह से हो सकता है। तो ये सब परेशानियों में तो दवाइयों से पेशेंट को काफ़ी हद तक रिलीफ आ जाता है। इसके अलावा चक्कर आने के और भी अन्य काफ़ी कारण भी हैं, जैसे कि दिमाग की नसों में सूजन होना या दिमाग की नस ब्लॉक होना, या कभी कभी ब्रेन ट्यूमर के केस में भी पेशेंट को चक्कर आ सकते हैं।
जैसे किसी व्यक्ति के सिर में चोट लग जाती है और वो उसे इग्नोर कर देता है और कुछ समय बाद पता लगता है कि सिर में तेज दर्द हो रहा है या चलने फिरने में समस्या हो रही है, तो उसका उपचार मात्र ऑपरेशन है या दवाइयों द्वारा भी किया जा सकता है?
जी, मैं आपको बता दूं कि सर की चोट के 90% मरीजों का इलाज दवाइयों से ही संभव होता है। कुछ केसेस में जिनमें दिमाग में सूजन या ब्लीडिंग काफ़ी ज़्यादा होती है या दिक्कत काफ़ी ज़्यादा बढ़ी हुई होती है, उनमें ही सिर्फ ऑपरेशन की आवश्यकता पड़ती है।
इसके अलावा कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे किसी व्यक्ति का ऑपरेशन हो जाता है, सिर का ऑपरेशन वो करा लेता है गंभीर समस्या होने पर, तो उसके बाद उसे क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए?
देखिए, सर की चोट एक सक्सेसफुल ऑपरेशन होने के बाद हमने पेशेंट ठीक होकर घर चला गया, उसके बाद कुछ चीज़ों का उसको बहुत ख़ास तौर पर ध्यान रखने की ज़रूरत है। ऐसे पेशेंट्स में दौरे आने का रिस्क बहुत ज़्यादा रहता है, जिन पेशेंट में सर की में चोट हुई हो या हेमरेज हुआ हो पहले, तो ऐसे पेशेंट्स को दवाई डॉक्टर की सलाह के अनुसार नियमित रूप से खानी चाहिए, समय समय पर डॉक्टर को दिखाना चाहिए, दवाई बिल्कुल भी नहीं छोड़नी है और डॉक्टर की सलाह का प्रॉपर पालन करना है।
डॉक्टर साहब, मिर्गी के दौरे पड़ने एक आम समस्या रही है और गाँव देहात में ये देखा जाता है प्राय के लोगों को अचानक में फिट पड़ जाते हैं, उसके मुंह से झाग आने लगते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि उसको जूता सुंघाइए तो वो ठीक हो जाएगा, लेकिन वास्तविकता ये होती है कि वो बीमारी ही है, उसका अपने यहाँ किस तरीके से उपचार किया जाता है?
यस, देखिए, मिर्गी की समस्या के भी बहुत सारे कारण होते हैं। जैसे एक बहुत कॉमन कारण है दिमाग की नसों में सूजन आना, या दिमाग में इन्फेक्शन चले जाना, या दिमाग में कीड़े का चले जाना। इस तरह की समस्याओं का इलाज दवाई द्वारा संभव है, लेकिन मरीज को प्रॉपर समय से डॉक्टर की सलाह की ज़रूरत है और डॉक्टर की सलाह के अनुसार प्रॉपर ट्रीटमेंट, रेगुलर ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, पहली चीज़। इसके अलावा कुछ कंडीशन ऐसी होती हैं मिर्गी से संबंधित जिनमें ऑपरेशन की आवश्यकता पड़ती है, जैसे कि ब्रेन ट्यूमर या फिर दिमाग की नस ब्लॉक होना या हेमरेज होना। तो ऐसी मिर्गी की समस्या को पहले तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये कोई ऊपर का असर या कोई भूत प्रेत का असर नहीं है, ये एक बीमारी है। ऐसे मरीजों को आपको जल्दी से जल्दी अपने न्यूरोलॉजिस्ट और न्यूरोसर्जन को दिखाना चाहिए।
डॉक्टर साहब, कुछ समस्याएं ऐसी भी देखी जाती हैं मरीजों के अंदर के वो उनको कुछ भूलने जैसी आदत हो जाती है या किसी एक सामान को एक स्थान पर रख देते हैं, उसके तुरंत बाद ही अगर उसको उठाना चाहते हैं तो उन्हें ये नहीं पता लगता वो कहाँ रख के चले गए हैं उसको, एक मेमोरी लेस सा हो जाता है, प्रॉपर वे में चीज़ें याद नहीं रहती हैं। ये क्या समस्या होती है?
देखिए, जो जिस तरह के भूलने वाले सिम्टम्स जो आप कह रहे हैं, ये सबसे ज़्यादा कॉमनली ओल्ड एज में होती हैं। अगर ये 70 साल या 80 साल के बाद की एज में है तो ये एक फिजियोलॉजिकल फॉरगेटफुलनेस हम इसको कह सकते हैं कि एज रिलेटेड फॉरगेटफुलनेस है। अगर यही चीज़ किसी यंग एज में हो रही है और बहुत ज़्यादा हो रही है तो इसके प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होना ज़रूरी है। ये स्ट्रेस की वजह से, बहुत ज़्यादा बिजी रहने की वजह से, प्रॉपर स्लीप ना मिलने की वजह से या ड्रग एडिक्शन की वजह से भी हो सकती है। लेकिन अगर ये बहुत फ्रिक्वेंट हो रही है और बहुत एक्सट्रीम लेवल तक हो रही है तो फिर इसकी प्रॉपर जांच होनी चाहिए।
क्या दिमाग में पानी होने की वजह से भी याददाश्त चली जाती है?
जी बिल्कुल। देखिए, दिमाग में पानी जमा होने की वजह से दिमाग की नसों पर जाहिर सी बात है कि जोर पड़ता है। शुरुआती स्टेज में हो सकता है उसका याददाश्त पे फ़र्क नहीं पड़े, लेकिन हाँ, समय के साथ जैसे जैसे दिमाग पे दबाव पड़ता है तो याददाश्त पे असर भी पड़ सकता है।
डॉक्टर साहब, कुछ लोगों को देखा जाता है कि उनके दिमाग के अंदर कुछ नसें ब्लॉक हो जाती हैं और उनके अंदर जो है थक्का जम जाता है, ब्लड के थक्के जम जाते हैं या ब्लड आ जाता है, तो लोग ज़्यादातर ये सोचते हैं कि इसको ऑपरेट करके इसको रिलीज करा जाएगा माइंड से। क्या दवाइयों के द्वारा भी ये उपचार संभव है?
जी बिल्कुल संभव है। मैं यही आपको समझाना चाहता हूँ कि दिमाग हर क्लॉट का इलाज ऑपरेशन नहीं है। ज़्यादातर क्लॉट अगर वो छोटे क्लॉट हैं, दिमाग की नसों पे बहुत ज़्यादा दबाव नहीं डाल रहे हैं, उसका इलाज दवाइयों द्वारा ही हो सकता है और दवाइयों द्वारा ही करना चाहिए। जिस केस में क्लॉट काफ़ी बड़ा हो, नसों को पे दबाव बहुत ज़्यादा डाल रहा हो, बेहोशी पैदा कर रहा हो या न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स उसको कुछ ऐसे डेवलप हो रहे हो जो बता रहे हो कि परेशानी ज़्यादा है, उस केस में ही सिर्फ ऑपरेशन की आवश्यकता पड़ती है।
आपके यहाँ क्या क्या सुविधाएं हैं जो कि यहाँ मरीज जब इलाज के लिए आता है तो प्रॉपर उसे क्या क्या सुविधाएं मिल जाती हैं अपने नर्सिंग होम में मिलती हैं?
जी, हमारे यहाँ ब्रेन और स्पाइन से रिलेटेड सभी प्रकार की बीमारियों का दवाइयों एवं ऑपरेशन द्वारा इलाज किया जाता है, जिसमें कि एडवांस न्यूरो सर्जरीज जैसे कि एंडोस्कोपिक न्यूरो सर्जरी या दूरबीन विधि द्वारा ऑपरेशन हम इसको कह सकते हैं, वो उपलब्ध है। माइक्रोस्कोपिक न्यूरो सर्जरी की सुविधा हमारे यहाँ उपलब्ध है।
एडवांस सर्जरी जो आप डॉक्टर साहब बता रहे हैं, उस एडवांस सर्जरी अगर कोई व्यक्ति कराता है तो इस सर्जरी में लगभग कितना समय लगता है?
देखिए, अगर हम एंडोस्कोपी की बात करें तो एंडोस्कोपी में एक तो सर्जरी में समय बहुत कम लगता है, 1 से 2 घंटे की सर्जरी होती है। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये है, पेशेंट का डिस्चार्ज जल्दी होता है। जहां नॉर्मल पद्धति द्वारा किए गए ऑपरेशन के बाद हमें मरीज को 4 से 5 दिन तक रखना पड़ता था, आज के समय में एंडोस्कोपी द्वारा किए गए स्पाइन सर्जरी खासतौर पर अगर हम बात करें तो पेशेंट को हम उसी दिन शाम को या अगले दिन तक डिस्चार्ज कर सकते हैं।